नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। बता दें आपको कि लालू प्रसाद यादव और Tejashwi Yadav को ED ने पूछताछ के लिए बुलाया है। बता दें आपको कि लैंड फॉर जॉब मामले में कई बार Tejashwi Yadav को जो है वो सम्मन आ चुका है और उसमें Tejashwi Yadav जो है वो शिरकत उन्होंने नहीं किया। मेडिकल जो भी रहा उन्होंने अपने बातों को ED के सामने रखा। पॉलिटिकल इवेंट्स की बात हो या फिर अन्य चीज़ों को लेकर जो है वो बातें निकलकर सामने आई। लेकिन जो Tejashwi Yadav को सम्मन भेजने की बात, तो आज ED के एक ऑफिसर patna ऑफिस, patna के आवास पर Tejashwi Yadav और राबड़ी देवी के आवास पर पहुंची। ED के एक अधिकारी पहुंचे और उसके बाद एक जो कहा जाए कि सम्मन लेकर वो पहुंचे 10 सर्कुलर राबड़ी हाउस। राबड़ी हाउस में गेट पर ही जो है वो सिक्योरिटी गार्ड्स मौजूद रहते हैं, तो सिक्योरिटी गार्ड्स को पूरी जानकारी दी गई और उसके बाद जो गार्ड्स हैं उन्होंने जो नोटिस है उसको रिसीव किया और उसके बाद जो है वो लालू प्रसाद यादव के पास गए और उसके बाद उस सम्मन को रिसीव कर लिया गया। अब खबर हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि Lalu प्रसाद यादव और Tejashwi Yadav क्या इस बार भी सम्मन आया है तो दिल्ली जाएंगे? नहीं, इस बार दिल्ली इनको नहीं जाना है। दरअसल याद करिए झारखंड में जो मामला हुआ है हेमंत सोरेन के साथ जिस तरीके से पूछताछ उनके घर पर किया गया, तो यहाँ घर पर नहीं बल्कि patna में जो ED ऑफिस है, परिवर-, परिवर्तन निदेशालय का जो कार्यालय है, वहाँ पर पूछताछ जो है वो किया जाएगा। तो तस्वीरें फिलहाल जो है वो 10 सर्कुलर राबड़ी हाउस की है, जो आपको देखिए यहाँ का जो माहौल है वो आपको दिखा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब तक की जो चर्चा हो रही थी कि Lalu प्रसाद यादव जो है वो दिल्ली जाएंगे, क्या इस बार भी Tejashwi Yadav शामिल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, इस तरह की चर्चा ज़ोरों पर है। लेकिन अब जो खबर निकलकर सामने आई है उसके मुताबिक हम आपको जानकारी दे रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक ED ने 29 तारीख को Lalu प्रसाद यादव को बुलाया है patna ऑफिस में, तो वहीं 30 तारीख को Tejashwi Yadav जो है वो परिवर्तन निदेशालय का कार्यालय पहुंचेंगे। अब परिवर्तन निदेशालय का कार्यालय जब वहां पहुंचेंगे तो वहां पर 29 तारीख को Lalu प्रसाद यादव से पूछताछ की जाएगी और 30 तारीख को जो है वो Tejashwi Yadav से पूछताछ किया जाएगा।
ED के द्वारा। लेकिन जो जिस प्रकार से एक तरफ bihar में सियासी उथल पुथल है, तो यहीं दूसरी तरफ सीबीआई ED का जो सम्मन है वो लगातार जो है लालू परिवार को भेजा जा रहा है। अब ऐसे में देखना ये होगा कि आखिरकार आने वाले वक्त में होता क्या है। लेकिन फिलहाल जो अपडेट्स है, 29 और 30 तारीख को तेजस्वी और लालू प्रसाद यादव को जो है ED पूछताछ करेगी patna के प्रवर्तन निदेशालय कार्यालय में।